हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Chhavi kitchen में। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ अरबी के पत्ते का बहुत ही स्वादिष्ट पकौड़ी। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ मैं 15 से 20 अरबी के पत्ते ले ली हूँ। अलग अलग जगहों पे अलग अलग नाम से इसे जानते हैं, आप पत्ते देख करके समझ सकते हैं। अब इसको अच्छे से धो लेंगे। धोने के लिए पन्नी लेंगे और इस तरह से पन्नी के हेल्प से धो लेंगे, क्योंकि डायरेक्ट पानी में धोएंगे तो अच्छे से साफ़ नहीं होगा, क्योंकि इस पे पानी टिकती नहीं है। तो पन्नी के हेल्प से धोएंगे तो जो भी डस्ट होगा अच्छे से निकल जाएगा। और अब एक बर्तन में पानी लेंगे और इस तरह से सारे पत्तों को धो लेंगे। सारे पत्ते मैं धो ली। अब एक बड़ा बाउल में चार बड़ा चम्मच बेसन लेंगे और दो बड़ा चम्मच चावल का आटा लेंगे। जितना बेसन लेना है उससे आधा चावल का आटा लेना है। और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और 10-12 कली लहसुन और एक इंच अदरक और 4-5 हरी मिर्च मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और दो छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और सबको पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनके तैयार हो गया है। अब बेसन में ऐड कर लेंगे। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, दो छोटी चम्मच आमचूर पाउडर या नींबू का रस डाल सकते हैं। यहाँ का क्लिप मिस हो गया है, नहीं दिखा पाई मैं। आप दो छोटे चम्मच आमचूर पाउडर डाल लीजिएगा या नींबू का रस डाल सकते हैं। और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके बेटर बना लेंगे। और बेटर गाढ़ा बनाना है। अब आधा कप दही डाल लेंगे। आपके पास मीठा दही है तो आप एक कप दही ले लें, ये थोड़ा खट्टा दही है तो मैं आधा कप ही दही ली हूँ। दही डालने से पकौड़े में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इस तरह के बेटर बना के तैयार करना है। और अब एक पत्ता लेंगे और उस पर चारों तरफ अच्छे से बेटर फैला लेंगे। चारों तरफ अच्छे से बेटर फैल गया। अब एक और दूसरा पत्ता लेंगे और ऊपर का डंठल हटा देंगे चाकू से और इस तरह से इस पे सेट कर देंगे अच्छे से। और इस पर भी चारों तरफ अच्छे से बेटर फैला लेंगे। और अब तीसरा पत्ता भी इस पे चिपका लेंगे। तीन से चार पत्ते आप सेट कर सकते हैं और इस पे भी चारों तरफ अच्छे से बेटर फैला लेंगे। और अब साइड से इस तरह से फोल्ड करेंगे और इस पे भी बेटर लगा लेंगे और साइड से भी फोल्ड करेंगे और इस पे भी बेटर लगा लेंगे ताकि पत्ते अच्छे से चिपक जाए और पत्ते खुले नहीं। और अब इस तरह से रोल कर लेंगे। एक रोल बनके तैयार हो गया है। और इसी तरह सारे पत्ते में बेटर लगा करके और सारे पत्ते का रोल बना लेंगे।
ये दूसरा रोल भी बनके तैयार हो गया। इसी तरह मैं सारे रोल बना के तैयार कर ली। अब इसको स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए इस तरह के आप थाली ले सकते हैं या कोई भी बर्तन ले सकते हैं। मैं यहाँ इस तरह के बर्तन ली हूँ और एक चम्मच इसमें OIL डालेंगे और सारे रोल को इस तरह से सेट कर लेंगे। इस तरह से बर्तन में स्टीम करेंगे तो रोल गीला नहीं होगा और थाली में स्टीम करने से क्या होता है कि थोड़ा-थोड़ा रोल गीला हो जाता है। और अब गैस ऑन करेंगे और गैस के फ्लेम को लो कर लेंगे और ढक करके लगभग दो से तीन मिनट स्टीम कर लेंगे ताकि बेसन थोड़ा सेट हो जाए। और दो से तीन मिनट हो गया। अब आधा गिलास पानी डालेंगे और ढक करके लो फ्लेम पे पानी सूखने तक स्टीम कर लेंगे। अरबी के पत्ते के रोल को देख लेते हैं। पूरा पानी सूख गया है। आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं है। हमारा रोल स्टीम हो गया है। गैस को ऑफ कर लेंगे और ठंडा होने देंगे। रोल ठंडा हो गया है। एक प्लेट में मैं निकाल ली हूँ। बहुत अच्छे से स्टीम हुआ है, बिल्कुल ही ड्राई है, गीला नहीं हुआ है हमारा रोल। आप इस तरह से स्टीम करेंगे तो बिल्कुल ही ड्राई बनेगा। आप ज़्यादा तेल खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसको बिना तले हुए भी खा सकते हैं। ये दोनों तरफ से कुरकुरा स्टीम हुआ है और बिना तले हुए भी खाने में अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं इस तरह से पूरा पानी सूखने तक स्टीम करना है। बर्तन भी नहीं जला है। अब चाकू से पतला पतला पीस में कट कर लेंगे। पकौड़े के लिए पतला पतला पीस ही अच्छा लगता है और सब्जी के लिए थोड़ा मोटा पीस में कट करते हैं। सब्जी भी इसकी बहुत अच्छी लगती है। सब्जी की रेसिपी भी आप लोग के साथ बहुत ही जल्द शेयर करूँगी। इसी तरह पतला पतला पीस में सबको कट कर लेना है। तलने के लिए कढ़ाई में तेल गरम कर ली हूँ और एक एक करके पकौड़े को डाल लेंगे और कढ़ाई में जितना पकौड़े आ सकते हैं उतना आप डाल सकते हैं। पकौड़े एक तरफ गोल्डन कलर हो गए हैं। अब पकौड़े को पलट लेंगे और इसी तरह दोनों तरफ गोल्डन कलर होने तक पकौड़े को तल लेंगे। दोनों तरफ गोल्डन कलर हो गया है और क्रिस्पी भी हो गया है। अब पकौड़े को एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। इसी तरह सारे पकौड़े को तल के तैयार कर लेंगे। ये हमारे दूसरे बैच के भी पकौड़े गोल्डन कलर के हो गए हैं। इनको भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। अरबी के पत्ते का पकौड़े बनके रेडी हो गया है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड और फैमिली में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ।